Hello and welcome everyone. आज के इस एजुकेशनल लेक्चर में हम डिस्कस करने वाले हैं class 9 English के चैप्टर my childhood को। तो स्टूडेंट्स, ये जो चैप्टर है my childhood, ये बेस्ड है डॉक्टर एपीजे अब्दुल कलाम की लाइफ के ऊपर, जो इंडिया के प्रेसिडेंट भी रहे हैं। अ, 2002 से लेके 2007 तक वो इंडिया के प्रेसिडेंट रहे हैं। तो उनका बचपन किस कंडीशंस में बीता, उन्होंने अपनी मदर से, अपनी फादर से, अपने टीचर्स से कौन-कौन सी चीज़ें सीखी, वो इस चैप्टर में हमें बताई गई हैं। ये जो चैप्टर है ये एपीजे अब्दुल कलाम की बुक विंग्स ऑफ फायर, एक बुक है जिसका नाम है विंग्स ऑफ फायर, उससे लिया गया है ये चैप्टर, उसका एक एक्सट्रैक्ट है, ऐसा हम कह सकते हैं। ठीक है, देखिए <clears throat> डॉक्टर एपीजे अब्दुल कलाम क्या कहते हैं। I was born into a middle class Tamil family in the island town of Rameswaram in the erstwhile Madras state. मेरा जो जन्म है वो एक मिडिल क्लास तमिल परिवार में हुआ था। रामेश्वरम, रामेश्वरम इंडिया के साउथ साइड में, तमिलनाडु केरला के आसपास एक आइलैंड है। आइलैंड वो जगह होती है जो चारों तरफ से पानी से घिरी होती है। तो एक आइलैंड है, रामेश्वरम नाम है उसका, इंडिया के सदर्न मोस्ट जगह पे ये पड़ती है और मॉडर्न डे मैड्रा, उस वक्त के मद्रास में आता था ये। ठीक है, आज जिसको हम चेन्नई कहते हैं, उस वक्त जिसको मद्रास कहते थे, उसमें ये रामेश्वरम पड़ता था। अ, उनके जो फादर हैं, my father Jainulabdeen had neither much formal education nor much wealth. मेरे पापा जो थे जैनुलाब्दीन, ना तो वो बहुत ज़्यादा अमीर थे और ना ही वो ज़्यादा एजुकेटेड थे। Despite these disadvantages he possessed great innate wisdom and a true generosity of spirit. Wealthy नहीं थे, एजुकेटेड नहीं थे, लेकिन फिर भी इन डिसएडवांटेजेस के बावजूद भी उनके अंदर ग्रेट इननेट विजडम, यानी उनके अंदर जन्म से ही काफ़ी, अ, दिमाग था, काफ़ी तेज़ दिमाग था। And true generosity of spirit, और उनकी जो स्पिरिट थी, आत्मा थी अंदर से, वो काफ़ी दयालु थे, चीज़ों को समझते थे। ठीक है, बदलते एनवायरनमेंट के साथ खुद को बदलना चाहते थे। He had an ideal helpmate in my mother, और उनके पास मेरी माँ के रूप में एक आदर्श साथी था, यानी जितनी अच्छी उनको वाइफ मिल सकती थी उतनी अच्छी मेरी मदर उनको मिली थी। मदर का नाम था आशी अम्मा। I do not recall the exact number of people she fed every day, but I am quite certain that far more outsiders ate with us than all the members of our own family. मेरी माँ जो थी वो हर रोज़ गरीब लोगों को खाना खिलाया करती थी। मुझे ये तो याद नहीं है कि कितने लोग खाना खाते थे, लेकिन ये ज़रूर याद है कि जितने हमारे परिवार के लोग खाना खाते थे उससे कहीं ज़्यादा बाहर के गरीब लोगों को मेरी मम्मी खाना खिलाया करती थी। मैं मेरे माँ बाप के कई बच्चों में से एक था। मेरे माँ बाप के कई बच्चे थे। एक छोटे कद का लड़का विद रादर अनडिस्टिंग्विश्ड लुक्स, यानी मेरे लुक्स भी कोई बहुत ज़्यादा अलग नहीं थे। ठीक है, मैं कॉमन चाइल्ड था उस दिनों, जैसा दिखते थे आस पड़ोस में बच्चे, मेरे परिवार में बच्चे, वैसा ही कुछ था मैं। Born to tall and handsome parents, लेकिन मेरे जो माँ बाप थे वो दोनों लंबे थे और दोनों ही सुंदर दिखते थे, मदर भी और फादर भी।
We lived in an ancestral house. हम एक एंसेस्ट्रल, एंसेस्टर का मतलब है जो हमारे दादा परदादा ने बनाया था, यानी परिवार में काफ़ी समय पहले बनाया गया था, ठीक है, उस घर में हम रहते थे। Which was built in the middle of nineteen century, जो नाइनटीन सेंचुरी के मिडल में बना, बनाया गया था। ये एक काफ़ी बड़ा और पक्का घर था। उन दिनों कच्चे घर में रहते थे ज़्यादातर लोग, लेकिन फिर भी अब एपीजे अब्दुल कलाम पक्के घर में रहते थे। लाइमस्टोन और ब्रिक, चूने और ईंटों से बना हुआ था ये मकान। On the mosque street in Rameswaram, Rameswaram की मस्जिद वाली गली में, रामे, रामेश्वरम में जो मस्जिद था उस गली में हमारा ये घर बनाया हुआ था। My austere father used to avoid all inessential comforts and luxuries. Austere का मतलब होता है ऐसा बंदा जो काफ़ी सिंपल लिविंग पसंद करता है, ठीक है, जो स्ट्रिक्ट रहता है, ठीक है। मेरे जो सिंपल और स्ट्रिक्ट फादर थे, उनका मानना था कि हमें कंफर्ट्स और लग्जरीज से दूर रहना चाहिए, ठीक है, हमें कंफर्ट्स और लग्जरीज से, यानी लग्जरी आइटम से दूर रहना चाहिए। However all necessities were provided for in terms of food, medicine और क्लोथ्स। लेकिन जितनी ज़रूरतें हम बच्चों की थी वो सारी मेरे फादर पूरा करते थे, चाहे खाने की, चाहे कपड़े की, चाहे दवाइयों की, यानी जो ज़रूरतें थे वो हमारी पूरी होती थी। ऐशो आराम की ज़िंदगी मेरे पापा पसंद नहीं करते थे। In fact I would say mine was a very secure childhood both materially and emotionally. मैं ये कह सकता हूँ कि मेरा फादर, मेरा चाइल्डहुड काफ़ी सिक्योर था, काफ़ी सुरक्षित था। इमोशनली भी मेरे को मम्मी पापा भाई बहनों का प्यार मिला, मटेरियली भी मेरे को हर वो चीज़ मिली जिसकी मुझे ज़रूरत पड़ती थी। यानी मैं एक अच्छा ऐसा बच्चा हूँ जिसकी किस्मत काफ़ी अच्छी थी। सेकेंड वर्ल्ड वॉर शुरू हुआ 1939 में। उस वक्त मैं लगभग आठ साल का था। For reasons I have never been able to understand a sudden demand for tamarind seeds erupted in the market. लेकिन मैं आज तक ये बात समझ नहीं पाया कि उन दिनों बाजार में इमली के बीजों की डिमांड काफ़ी बढ़ गई थी अचानक। जब फर्स्ट सेकेंड वर्ल्ड वॉर शुरू हुआ 1939 में, तो मार्केट में अचानक इमली की डिमांड, इमली के बीजों की डिमांड काफ़ी ज़्यादा बढ़ गई। मैं बीजों को इकट्ठा करता और मॉस्क स्ट्रीट की एक प्रोविजन शॉप पे, ठीक है, एक प्रोविजन शॉप यानी किराना शॉप लगा लो, पंसारी की शॉप लगा लो, उस पे जाके मैं वो टैमरिंड सीड्स बेच आता था। एक दिन की कलेक्शन करने से मुझे एक आना मिलता था। एक आना जो होता है, देखो बेटा, एक रुपये में सोलह आने होते हैं, यानी एक रुपये का one by sixteenth part APJ Abdul Kalam को उस दौरान मिलता था। और उस समय में ये अमाउंट एक फेयर अमाउंट थी, कोई बहुत ज़्यादा कम पैसे नहीं थे, बच्चे के हिसाब से ये पैसे काफ़ी सही थे। यानी एक दिन मेहनत करने पे मुझे एक आना मिल जाता था। मेरे ब्रदर इन लॉ, ठीक है, अब्दुल कलाम के ब्रदर इन लॉ जलालुद्दीन मुझे स्टोरी सुनाया करते थे लड़ाई के बारे में, और बाद में मैं उनकी सुनाई स्टोरीज को दिनामनी, ये कोई न्यूज़पेपर या कोई जर्नल वगैरह होता होगा, इसमें मैं उसकी हेडलाइंस में, उस न्यूज़पेपर की हेडलाइंस में मैं मेरे ब्रदर इन लॉ की बताई हुई कहानियों को ढूंढा करता था। Our area being isolated was completely unaffected by the war, क्योंकि रामेश्वरम एक आइलैंड टाउन है, बाकी मेनलैंड से कटा हुआ है, इसलिए सेकेंड वर्ल्ड वॉर का हमारे आइलैंड के ऊपर, हमारे टाउन के ऊपर कोई ज़्यादा असर नहीं था। लेकिन जल्दी ही इंडिया को भी फोर्स किया ब्रिटिशर्स ने एलीड फोर्सेस के साथ मिलकर सेकेंड वर्ल्ड वॉर में पार्टिसिपेट करने के लिए, क्योंकि इंडिया उस वक्त ब्रिटेन की कॉलोनी था, इसीलिए ब्रिटेन और ब्रिटेन एलिड पावर्स की तरफ से लड़ाई लड़ रहा था, इसलिए ब्रिटेन ने फोर्स किया इंडियन सोल्जर्स को भी कि वो भी ब्रिटेन की तरफ से, एलिड पावर्स की तरफ से लड़ाई लड़ें सेकेंड वर्ल्ड वॉर में। And something like a state of emergency was declared, और एक इमरजेंसी का माहौल बन गया हमारे यहाँ इंडिया में। The first casualty come in the form of suspension of the train halt at Rameswaram station. जो पहली चीज़ हमें सहन करनी पड़ी वो क्या थी? रामेश्वरम की स्टेशन पे ट्रेन ने रुकना बंद कर दिया। <clears throat> ट्रेन हाल्ट जो होता था रामेश्वरम के स्टेशन पे, वो ट्रेन ने रामेश्वरम के स्टेशन पे रुकना बंद कर दिया। न्यूज़पेपर्स वही ट्रेन लेके आती थी रामेश्वरम में। अब न्यूज़पेपर्स कैसे आते थे रामेश्वरम में? न्यूज़पेपर्स को बंडल अप किया जाता था और चलती हुई ट्रेन में से बाहर फेंका जाता था रामेश्वरम और धनुषकोडी के बीच वाली जगह पे। ठीक है, समझ रहे हैं ना आप? यानी चलती ट्रेन से न्यूज़पेपर्स को फेंका जाता था। कहाँ पे फेंका जाता था? रामेश्वरम से धनुषकोडी जब वो ट्रेन जा रही होती थी, ठीक है, तब जो रामेश्वरम रोड पड़ता था बीच में, उस रोड के ऊपर चलती ट्रेन में से न्यूज़पेपर्स के बंडल्स को फेंका जाता था। मेरा कज़न शमसुद्दीन, उसका एक कज़न था, अब्दुल कलाम जी का एक कज़न था शमसुद्दीन। शमसुद्दीन रामेश्वरम में अखबार बांटने का काम किया करता था। तो बंडल्स को पकड़ने के लिए उसको मदद की ज़रूरत थी, यानी उसको किसी को जॉब पे रखना था, किसी लड़के को जॉब पे रखना था, ताकि जो ट्रेन से न्यूज़पेपर्स फेंके जा रही हैं उनको पकड़ा जा सके। ठीक है, as if naturally I filled the slot, naturally मुझे वो काम मिल गया। ठीक है, नेचुरली क्यों मिल गया? क्योंकि शमसुद्दीन उसका कज़न था, ठीक है, उसको अच्छे से जानता था, उसको काम की ज़रूरत भी थी, तो मुझे वो काम मिल गया। Shamsuddin help me earn my first wages, तो शमसुद्दीन की वजह से मैंने असल में अपनी पहली वेजेस, अपनी पहली कमाई की। वेजेस का मतलब होता है दिहाड़ी जो हम कमाते हैं ना दिन भर के काम के बाद, तो मेरी पहली वेजेस शमसुद्दीन की वजह से कमा पाया मैं। हाफ अ सेंचुरी लेटर, लगभग पचास साल बाद, आज भी मुझे याद है कि पहली बार जो मैंने अपने पहले पैसे कमाए थे खुद, उनको कमाने के बाद मुझे खुद पे कितना गर्व महसूस हुआ था। आज भी मुझे वो दिन अच्छे से याद है आज पचास साल बाद भी। Every child is born with some inherited characteristics into a specific socio economic and emotional environment. हर एक बच्चे के अंदर कुछ ऐसी विशेषताएं, कुछ ऐसी कैरेक्टरिस्टिक्स होती हैं जो जन्म से उसके अंदर होती हैं, उसके माता पिता से उसको मिलती हैं, ठीक है। और इनटू अ स्पेसिफिक, और उसको एक सोशल, इकोनॉमिक और इमोशनल एनवायरनमेंट मिलता है। And trained in certain ways by figures of authority. यहाँ पे फिगर्स ऑफ अथॉरिटी है कि जिन चीज़ों का उसके ऊपर फर्क पड़ता था, जो लोग जो लोग उसके बिहेवियर को, उसकी डे टू डे लाइफ को कंट्रोल करती थी, वो लोग या वो सिचुएशंस, उनको फिगर्स ऑफ अथॉरिटी यहाँ पे कहा गया है। तो क्या कहता है अब्दुल कलाम जी यहाँ पे क्या कहते हैं कि हर एक बच्चे के अंदर कुछ विशेषताएं ऐसी होती हैं जो वो जन्म से लेके पैदा होता है। इसके अलावा उसको रहने के लिए जो सोशल, इकोनॉमिक और इमोशनल बैकग्राउंड मिलता है, जो माहौल मिलता है, जो फिगर्स ऑफ अथॉरिटी मिलते हैं, वो भी उसके कैरेक्टर को शेप करते हैं। I inherited honesty and self discipline from my father. मेरे पापा से मैंने ईमानदारी और सेल्फ डिसिप्लिन, खुद को डिसिप्लिन में रखना सीखा, ठीक है। From my mother I inherited faith in goodness and deep kindness and so did my three brothers and sister. मेरी माता से मैंने फेथ इन गुडनेस, अच्छाई में विश्वास रखना, खुद अच्छा करो, खुद अच्छे बनो, आपके साथ अच्छा होगा। एंड डीप काइंडनेस और दयालुता सीखी मैंने अपनी मदर से, और मेरे तीन भाइयों और बहन ने भी यही कुछ सीखा मेरे पापा और मम्मी से। बचपन में मेरे तीन बहुत अच्छे दोस्त थे, रामानंदा शास्त्री, अरविंदन और शिव प्रकाशन, ये मेरे अच्छे दोस्त थे। ये तीनों के तीनों जो लड़के थे ये ऑर्थोडॉक्स हिंदू ब्राह्मण फैमिली से आते थे। अब ये आज़ादी से पहले की कहानी हमें सुना रहा है। अब्दुल कलाम जी एक मुस्लिम फैमिली से बिलोंग करते थे, एक मुस्लिम बॉय थे, और उनकी फ्रेंडशिप थी तीन ऐसे लड़कों के साथ जो कट्टर ब्राह्मण फैमिली से बिलोंग करते थे। उन दिनों के माहौल के हिसाब से ये चीज़ काफ़ी अनयूजुअल सी लगती है, ठीक है। तो तीन ऑर्थोडॉक्स हिंदू ब्राह्मण फैमिली के लड़के उनके दोस्त थे। As children none of us ever felt any difference amongst ourselves because of our religious differences and upbringing. जब हम बच्चे थे, जब हम बच्चे थे, चारों लोग आपस में मिलते थे, खेलते थे, तो हमें आपस में कोई डिफरेंस महसूस नहीं होता था, चाहे हमारे रिलीजन में कितने भी डिफरेंसेस हों, चाहे हमारी अपब्रिंगिंग, अपब्रिंगिंग का मतलब होता है पैदाइश, हमारे माँ बाप ने हमको कैसे पाला पोसा है, ठीक है, बेशक उसमें काफ़ी फ़र्क था, लेकिन हमें अपने एक दूसरे में कभी भी कोई फ़र्क महसूस नहीं हुआ, चाहे हम किसी भी रिलीजन के हो, चाहे अमीर हों, चाहे गरीब हों, हम आपस में पक्के और अच्छे दोस्त थे। In fact Ramananda Shastri was son of Pakshi Lakshmana Shastri, the high priest of Rameswaram temple. और असल में रामानंदा शास्त्री जो था वो पक्षी लक्ष्मणा शास्त्री का बेटा था, जो रामेश्वरम के सबसे बड़े मंदिर के सबसे बड़े पुजारी थे।
अब देखिए यहाँ पे ऑर्थोडॉक्स ब्राह्मण फैमिली के दोस्त तो उनके थे ही, उनके दोस्तों में से जो एक था रामानाथा शास्त्री, वो रामेश्वरम के सबसे बड़े मंदिर के सबसे बड़े पुजारी का बेटा था। ठीक है, तो आगे देखिए आगे क्या होता है। Later he took over the priesthood of the Rameswaram temple from his father. बाद में जो ये रामानाथा शास्त्री था उसने अपने पापा पक्षी लक्ष्मणा शास्त्री की जगह बड़े पुजारी का काम संभाला बड़े होने के बाद। यानी जो हाई प्रीस्ट थे रामानाथा शास्त्री के पापा, वो पोजीशन बाद में जाके बड़ा होने पे रामानाथा शास्त्री को मिली। अरविंदन, अरविंदन जो था वो उसने अपना बिजनेस शुरू किया विजिटिंग पिलग्रिम्स। पिलग्रिम्स को होता है जो तीर्थ यात्रा करने आते थे रामेश्वरम में। रामेश्वरम में जो लोग तीर्थ यात्रा करने आते थे, ठीक है, भक्ति भाव से आते थे, उन लोगों के लिए ट्रांसपोर्ट अरेंज करता था अरविंदन। और शिव प्रकाशन की बात करें तो शिव प्रकाशन एक केटरिंग कॉन्ट्रैक्टर बन गया, यानी सदर्न रेलवेज में, रेलवेज में खाना खिलाता था वो, केटरिंग करता था वो, ठीक है। उन्होंने अपना अपना काम शुरू कर दिया। During the annual Shri Sita Rama Kalyanam ceremony, our family used to arrange boats with a special platform for carrying idols of Lord from the temple to the marriage site. साल में एक बार श्री सीता राम कल्याणम फेस्टिवल सेरेमनी वहां पे होती थी। ये एक सेरेमनी है, हिंदुओं की एक सेरेमनी है जो हर साल में एक बार वहां पे हुआ करती थी। <clears throat> तो डॉक्टर एपीजे अब्दुल कलाम की जो फैमिली थी वो बोट्स, स्पेशल बोट्स बनवाती थी, स्पेशल बोट्स अरेंज करती थी। उन बोट्स के ऊपर प्लेटफॉर्म बना होता था मूर्तियों को रख के लेके जाने के लिए। समझ रहे हैं आप मेरी बात को? तो स्पेशल बोट्स के ऊपर स्पेशल प्लेटफॉर्म बना होता था और वो प्लेटफॉर्म पे उन आइडल्स को रख के लेके जाया जाता था जिन आइडल्स को मैरिज साइट पे लेके जाना है। ठीक है, यानी इस त्योहार के दौरान मूर्तियों को, भगवान की मूर्तियों को बोट पे बैठा के मैरिज साइट तक, विवाह स्थल तक लेके जाया जाना होता था। तो उन बोट्स का इंतजाम हम करते थे। ठीक है, और जो ये मैरिज साइट होती थी, ये मैरिज साइट एक तालाब के बीच में होती थी, ठीक है, जिसको कहा जाता था राम तीर्थ। क्या कहा जाता था उसको? राम तीर्थ। हमारे घर के काफी नजदीक था ये राम तीर्थ। ठीक है, Events from Ramayana and from the life of prophet were the bedtime stories my mother and grandmother would tell the children in our family. मेरी माँ और मेरी दादी हमें रामायण और प्रोफेट, प्रोफेट मोहम्मद जो इनके भगवान होते हैं मुस्लिम्स के, ठीक है, तो प्रोफेट मोहम्मद की कहानियाँ और रामायणा की कहानियाँ मेरी माँ और मेरी दादी हमें सुनाया करती थी। तो देखा जाए तो एक काफ़ी जो है ना, आ, अच्छा माहौल मिला डॉक्टर एपीजे अब्दुल कलाम को अपनी childhood डेज के दौरान।
एपीजे अब्दुल कलाम को उस रिलीजियस बिटरनेस का सामना नहीं करना पड़ा जिसका सामना अक्सर उन दिनों किया जाता था या आज भी कुछ जगहों पे ऐसा देखा जाता है, हिंदूज और मुस्लिम्स एक दूसरे से काफ़ी जो है बैर रखते हैं, एक दूसरे से मिलना पसंद नहीं करते हैं। लेकिन अगर हम अब्दुल कलाम की childhood को देखें तो उनके जो तीन सबसे अच्छे दोस्त थे वो कट्टर हिंदू फैमिली से आते थे। उनकी माता और उनकी दादी जी उनको रामायण की कहानियां भी सुनाती थी, जो हिंदूज का एक एपिक है। ठीक है, एक दिन जब मैं पांचवी क्लास में था, रामेश्वरम एलिमेंट्री स्कूल में पढ़ता था, एक नए टीचर मेरी क्लास में आए। वो नए थे स्कूल में, नए नए पढ़ाने आए थे। मैं एक टोपी पहनता था जिससे मुझे, जिससे पता चल जाता था कि मैं मुस्लिम हूँ। आपको, आप समझ गए होंगे, गोल सी टोपी पहनते हैं, वो टोपी मुस्लिम्स ही पहना करते हैं। तो उस टोपी से कोई भी पहचान सकता था कि मैं एक मुस्लिम लड़का हूँ। I always sat in the front row next to Ramanatha Sastri. मैं पहली लाइन में बैठता था रामानंदा शास्त्री के साथ, ठीक है, रामानंदा शास्त्री के पास। और रामानंदा शास्त्री जो था वो सेक्रेड थ्रेड पहनता था, जनेऊ पहनता था। हिंदूज का जो पवित्र होता है जनेऊ, ठीक है, सफेद कलर का धागा होता है जिसको कमर पे पहना जाता है, ठीक है, तो वो सेक्रेड थ्रेड जनेऊ पहनता था। तो टीचर को देख के ही पता चल गया कि एक मुस्लिम लड़का एक ऑर्थोडॉक्स हिंदू ब्राह्मण लड़के के साथ बैठा हुआ है, ऐसा उस नए टीचर को पता चल गया। नया टीचर जो है वो स्टमक नहीं पर कर पाया, डाइजेस्ट नहीं कर पाया कि एक हिंदू पुजारी का बेटा एक मुस्लिम लड़के के साथ बैठा है, ठीक है, यानी काफी छोटी मेंटेलिटी उन टीचर की रही होगी। In accordance with our social ranking as the new teacher saw it, I was to go and sit on the black back bench. जैसा कि हमारी सोशल रैंकिंग उस टीचर के दिमाग में थी, वैसे तो बच्चों के दिमाग में, पेरेंट्स के दिमाग में ऐसा कुछ नहीं था। अब्दुल कलाम के पेरेंट्स भी काफ़ी खुले दिमाग के थे और जो बच्चे, जो ब्राह्मण बच्चे अब्दुल कलाम के फ्रेंड्स थे, उनके दिमाग में भी, उनके बच्चों के पेरेंट्स के दिमाग में भी कुछ ऐसा नहीं था, लेकिन ये टीचर ही कुछ छोटी सोच वाला व्यक्ति था। तो इसके हिसाब से, सोशल रैंकिंग के हिसाब से एक हिंदू पुजारी का लड़का किसी मुस्लिम के साथ अगर बैठेगा तो ये गलत रहेगा। इसलिए उन्होंने क्या किया, उन्होंने अब्दुल कलाम को खड़ा होके, खड़ा होने के लिए कहा और आखिरी सीट पे जाके बैठने के लिए, पीछे वाले बेंच पे जाके बैठने के लिए कहा। मैं काफ़ी उदास हुआ, रामानंदा शास्त्री भी काफ़ी उदास हुआ। ही लुक्ड अटरली डाउनकास्ट, वो बिल्कुल उदास लग रहा था, बहुत दुखी लग रहा था। And I shifted to my seat in the last row. जैसे ही मुझे टीचर ने आखिरी रो में, आखिरी बेंच पे बिठाया तो रामानंदा शास्त्री भी काफी दुखी हो गया। The image of him weeping when I shifted to the last row left a lasting impression on me. वो रोने लगा। जब मुझे लास्ट बेंच पे बैठा दिया टीचर ने तो रामानंदा शास्त्री रोने लगा और उसके इस रोने की तस्वीर ने मेरे ऊपर एक गहरी छाप छोड़ी। इस चीज़ को मैं कभी भूल नहीं पाया। मतलब देखिए, सोचने वाली बात है, एक ऑर्थोडॉक्स हिंदू परिवार का लड़का एक मुस्लिम लड़के को जब उससे अलग बैठा दिया गया तो रोने लग जाता है। तो इससे पता चलता है कि रिलीजन बीच में नहीं आ रहा था, ठीक है। रिलीजन, उनकी जो मान्यताएं थी, उनके जो रिचुअल्स थे, उनका जो रिलीजन था, उनकी जो अपब्रिंगिंग थी, ठीक है, उनके जो पेरेंट्स का वेल्थ का स्टेटस था, ये सब बीच में कोई मायने नहीं रखता था, बस उनकी फ्रेंडशिप मायने रखती थी। स्कूल के बाद हम लोग घर गए और हमने अपने अपने माता पिता को इस घटना के बारे में बताया। लक्ष्मणा शास्त्री जो कि पंडित थे, रामानाथा शास्त्री के पिता थे, उन्होंने उस टीचर को बुलाया। अब टीचर को बुलाना, बुलाने पे जाना भी पड़ेगा क्योंकि लक्ष्मणा शास्त्री रामेश्वरम के बड़े मंदिर के मंदिर के हाई प्रीस्ट थे, तो सोसाइटी में, समाज में उनकी बहुत बड़ा रुतबा था। एंड इन आर प्रेजेंस, और हम सब वहाँ मौजूद थे, उन्होंने टीचर को बताया कि उन्हें सोशल इनइक्वालिटी का जहर बच्चों के दिमाग में नहीं घोलना चाहिए, कम्युनल इंटॉलरेंस का जहर इन शरीफ बच्चों के मन में नहीं घोलना चाहिए। यानी देखिए कितनी बड़ी सोच वाला पुजारी है वो। ऑर्थोडॉक्स हिंदू ब्राह्मण फैमिली से आता है लक्ष्मणा शास्त्री, ठीक है, बड़े मंदिर का बड़ा पुजारी है, लेकिन फिर भी सोच कितनी अच्छी है उनकी, ठीक है। जिस तरह की इमेज अक्सर हमें हमारे सामने रखी जाती है वैसी इमेज नहीं है उनकी, ठीक है। वो क्या कहते हैं, सोशल इनइक्वालिटी, यानी सोसाइटी में जो इनइक्वालिटीज हैं, जो असमानताएं हैं बच्चों के बीच में, हमारे बीच में, वो बच्चों के मन में मत डालिए। कम्युनल इंटॉलरेंस, जो कम्युनलिज्म की भावना है, यानी रिलीजन के रिलीजन के जो डिफरेंसेस हैं उनके उनको लेके बच्चों के मन में जहर पैदा मत कीजिए। ये बच्चे हैं, इनको अपनी ज़िंदगी जीने दीजिए, ठीक है, धर्म के आधार पे इनको मत बांटिए, ऐसा उनको उन्होंने समझाया। He bluntly asked the teacher to either apologise or quit the school and the island. उन्होंने साफ तौर पे साफ साफ शब्दों में कहा टीचर को कि या तो आप माफी मांगिए, नहीं तो आप स्कूल और इस रामेश्वरम आइलैंड को छोड़ के चले जाइए। टीचर ने सिर्फ पछताया पछतावा ही नहीं किया, माफी ही नहीं मांगी अपने बिहेवियर के लिए, अपने व्यवहार के लिए, but the strong sense of conviction Lakshmana Shastri conveyed ultimately reformed this young teacher. सिर्फ उस टीचर ने अपनी गलती ही नहीं मानी, अप, माफी ही नहीं मांगी मानी, बल्कि लक्ष्मणा शास्त्री के इस रवैये ने, इस बिहेवियर ने उस यंग टीचर की सोच को ही बदल दिया। यानी कहने का मतलब क्या है कि उस घटना के बाद, उस दिन के बाद उस टीचर ने कभी हिंदू मुस्लिम में भेदभाव नहीं किया, वो हमेशा सबको इक्वल देखता था।
On the whole the small society of Rameswaram was very rigid in terms of segregation of different social groups. वैसे तो देखा जाए तो रामेश्वरम की जो सोसाइटी थी उसमें सोशल ग्रुप्स के अंदर यानी कास्टिज्म जो था, रिलीजियस डिफरेंसेस जो थे वो काफ़ी रिजिड थे। रिजिड का मतलब लोग बहुत ज़्यादा मानते थे। बेशक अब्दुल कलाम की फैमिली ना मानती हो, बेशक उसके दोस्त रामानंदा शास्त्री अरविंदन शिव प्रकाशन की फैमिली ना मानती हो, लेकिन जिस सोसाइटी में वो लड़के और वो परिवार रहते थे उस सोसाइटी में कास्ट सिस्टम और रिलीजियस डिफरेंसेस काफ़ी रिजिड थे और लोग बहुत मानते थे इन डिफरेंसेस को, ठीक है। हाउएवर माय साइंस टीचर, लेकिन मेरे साइंस टीचर शिव सुब्रमण्य अय्यर जो उनका नाम था, वो एक ऑर्थोडॉक्स हिंदू ब्राह्मण फैमिली से आते थे। उनकी वाइफ काफ़ी कंजर्वेटिव थी। कंजर्वेटिव का मतलब पुराने तरीकों को मानती थी, ठीक है, मतलब मुस्लिम्स को हमारे घर नहीं लेके आना, ठीक है, छोटी जाति वालों को हमारे घर नहीं लेके आना, ठीक है, उनके साथ बैठ के खाना नहीं खाएंगे, इस तरह की बातें उनकी वाइफ मानती थी। लेकिन मेरे जो टीचर थे साइंस के, ठीक है, शिव सुब्रमण्य अय्यर, वो काफ़ी खुले विचारों वाले व्यक्ति थे, ठीक है। वो समथिंग ऑफ अ रिबेल, यानी वो एक रिबेल थे, यानी जो सोशल हिरार्की थी, जो सोसाइटी में रिजिडनेस थी कास्ट सिस्टम को लेके, रिलीजन को लेके, उसको वो नहीं मानते थे, वो एक रिबेल थे। रिबेल हम उस व्यक्ति के लिए यूज़ करते हैं जो समाज की रीतियों को मानने से इनकार कर देता है, ठीक है। उन्होंने अपना पूरा जोर लगाया इन सोशल बैरियर्स को तोड़ने का, ताकि अलग-अलग बैकग्राउंड से आने वाले लोग एक दूसरे के साथ घुल मिल के रह सकें। यानी सोसाइटी की इस रिजिडनेस को, इस कास्ट हिरार्की को, इन कास्ट डिफरेंसेस को, इन रिलीजियस डिफरेंसेस को हमारे साइंस टीचर नहीं मानते थे। वो एक ब्राह्मण थे लेकिन फिर भी नहीं मानते थे। वो घंटों बिताते थे मेरे साथ, अब्दुल कलाम एक मुस्लिम था, फिर भी उनके साथ घंटों बित-, बिताते थे और कहते थे, कलाम मैं चाहता हूं कि तुम, I want you to develop so that you are on par with the highly educated people of big cities. मैं तुम्हें अच्छे से पढ़ते हुए देखना चाहता हूं ताकि तुम ऑन पार विद का मतलब कंपीट कर सको, एबल बन सको, उन हाईली एजुकेटेड लोगों के बराबर जा सको जो बड़े-बड़े शहरों में, बड़े-बड़े स्कूलों में, बड़े-बड़े इंस्टीट्यूट्स में पढ़ रहे हैं, उनके साथ कॉम्पीट करना, उनके बराबर जा-, अ, पहुंचना है तुम्हें। इसलिए मैं चाहता हूं कि तुम, अ, आगे निकलो, अच्छे से पढ़ाई करो, ठीक है। तो इन चीज़ों का उनके चाइल्डहुड पे काफ़ी असर पड़ा, डॉक्टर ए पी जे अब्दुल कलाम के चाइल्डहुड पे। एक दिन मेरे साइंस टीचर ने मुझे घर पे बुलाया खाने पे। उनकी वाइफ काफ़ी डरी थी, काफ़ी गुस्सा थी, काफ़ी होरीफाइड थी इस आइडिया से कि एक मुस्लिम लड़का उनकी रिचुअली प्योर किचन में आके खाना खाएगा। रिचुअली का मतलब रीति रिवाज के हिसाब से, सोसाइटी के हिसाब से, उनके शुद्ध रसोई में आके अगर कोई मुस्लिम लड़का खाना खाएगा तो ये बात मेरे साइंस टीचर की वाइफ को बिल्कुल बर्दाश्त नहीं थी। तो उन्होंने इनकार कर दिया मुझे किचन में खाना सर्व करने से कि मैं खाना नहीं परोसूंगी, आपको जो करना है कर दो, ठीक है। Shiva Subramania Iyer was not perturbed, वो कोई डिस्टर्ब नहीं हुए इस बात से, ठीक है, वो कोई मतलब झुंझलाए नहीं, गुस्सा नहीं हुए इस बात से। Nor did he get angry with his wife, ना ही उन्होंने अपनी पत्नी के ऊपर गुस्सा किया, क्योंकि वो मानते थे कि हर एक की अपनी थिंकिंग है, हर एक की अपनी मेंटेलिटी है और मुझे इस मेंटेलिटी को चेंज करना है। तो उन्होंने जब उनकी वाइफ ने उनके मुस्लिम स्टूडेंट को खाना परोसने से मना कर दिया तो मेरे टीचर ने काफ़ी अच्छे से बिहेव किया। उन्होंने ना तो अपनी वाइफ को फोर्स किया, ना ही अपनी वाइफ के ऊपर गुस्सा किया उन्होंने, ठीक है। But instead he served me with his own hands, उन्होंने अपने हाथों से मुझे खाना परोसा और मेरे साथ बैठ के अपना खाना खाया, ठीक है। उनकी जो पत्नी थी वो किचन के पीछे से हमें देख रही थी, ठीक है। और मैं ये सोच के हैरान था, मैं ये सोच रहा था कि क्या वो मेरे और सर के खाने के तरीके में कोई डिफरेंस ढूंढ पा रही हैं, क्या मेरा खाने का तरीका और मेरे टीचर शिव सुब्रमण्य अय्यर के खाने का तरीका, चावल खाने का तरीका क्या कुछ अलग है, पानी पीने का तरीका क्या कुछ अलग है, खाना खाने के बाद फर्श को साफ करने का तरीका क्या कुछ अलग है। यानी उनकी पत्नी ने जो अपने किचन में बुला के खाना परोसने से मना कर दिया था, तो क्या मेरे खाना खाने का तरीका अलग था, या मुझे साफ सफाई नहीं आती थी, या मुझे पानी पीना नहीं आता था, तो क्या ऐसी चीज़ अलग थी जिसकी वजह से उन्होंने मुझे मना कर दिया था खाना परोसने से। मैं ये सोच रहा था। जब मैं घर से जा रहा था, शिव सुब्रमण्य अय्यर ने मुझे एक और बार डिनर के लिए इनवाइट किया कि आज तुमने मेरे साथ खाना खाया है, एक बार और आओगे तुम मेरे पास अगले वीकेंड पे, अगले वीकेंड पे, अगले हफ्ते के अंत में तुम फिर से मेरे पास आओगे खाना खाने के लिए। मेरी हेजिटेशन को उन्होंने ऑब्जर्व कर लिया था। अब जाहिर सी बात है कि मैं उनके घर में खाना खाने गया, उनकी पत्नी मेरे पास तक नहीं आई, खाना तक नहीं परोसा, सर ने खुद खाना परोसा, खुद बैठ के मेरे साथ खाना खाया। तो जाहिर सी बात है लड़के में एक ऐसी इल फीलिंग तो आएगी ही कि मैं दोबारा घर में आना ठीक नहीं है, क्योंकि इनकी पत्नी को मेरा आना पसंद नहीं आया, इसलिए मेरा आना ठीक नहीं है। तो हेजिटेट कर रहे थे डॉक्टर ए पी जे अब्दुल कलाम दोबारा दोबारा इनवाइट हो जाने पे। तो उन्होंने क्या कहा, he told me not to get upset. उन्होंने मुझे कहा कि तुम उदास मत हो, once you decide to change the system such problems have to be confronted. जब तुम सिस्टम को बदलने की ठान लेते हो तो इस तरह की प्रॉब्लम्स का सामना तुम्हें करना पड़ेगा कलाम, और हम दोनों को मिलके मेरी वाइफ की जो सोच है उसको बदलना है।
जब मैं अगले हफ्ते उनके घर गया, शिव सुब्रमण्य अय्यर की वाइफ ने खुद मुझे किचन के अंदर लेके गई और अपने हाथों से मेरे लिए खाना परोसा, मेरे लिए खाना लगाया उन्होंने। यानी जो कंडक्ट था, जो बिहेवियर था मेरा और मेरे टीचर का एक दूसरे के साथ, उसने एक कंजर्वेटिव वाइफ को, एक कंजर्वेटिव थिंकिंग रखने वाली ब्राह्मण लेडी की थिंकिंग को चेंज कर दिया था। जब सेकेंड वर्ल्ड वॉर ख़त्म हुआ, इंडिया की फ्रीडम एमिनेंट थी। एमिनेंट का मतलब सबको पता था कि फ्रीडम मिल के रहेगी, पक्की हो चुकी थी। इंडियंस खुद के लिए एक नया इंडिया बनाएंगे, गांधी जी ने घोषणा कर दी, डिक्लेयर कर दिया। The whole country was filled with an unprecedented optimism. पूरे देश में एक ऐसा ऑप्टिमिज्म फैला हुआ था जो पहले कभी नहीं देखा गया था। अनप्रेसिडेंटेड का मतलब अनपैरेलल्ड, जो पहले कभी ऑब्जर्व नहीं किया गया। ऑप्टिमिज्म का मतलब पॉजिटिव थिंकिंग, यानी पूरा देश काफ़ी पॉजिटिवली सेलिब्रेट कर रहा था। I asked my father for permission to leave Rameswaram and study at the district headquarters in Ramanathapuram. मैंने अपने पापा से कहा कि पापा, मैं रामनाथपुरम डिस्ट्रिक्ट में जाके अपनी आगे की पढ़ाई कंटिन्यू करना चाहता हूँ, क्या आप मुझे परमिशन देंगे? मैं बड़े शहर के बड़े स्कूल कॉलेज में जाके आगे पढ़ना चाहता हूँ। मैंने मैंने अपने पापा से परमिशन मांगी, ठीक है, क्या आप मुझे ऐसा करना करने देंगे? He told me as if I thinking as if thinking aloud, Abul, I know you have to go away to grow. Does the seagull not fly across the sun alone and without a nest? वो वैसे तो सोच रहे थे, लेकिन मैं आ, ऐसा लग रहा था कि मैं उनकी सोच को पढ़ पा रहा हूँ। वो क्या सोच रहे थे? अबुल, मुझे पता है कि तुम्हें अपने परिवार से दूर जाना ही पड़ेगा ग्रो करने के लिए। क्या सीगल जो बर्ड है वो अकेले बिना घोंसले के सन को पार करके, समुद्रों को पार करके दूर तक उड़ के नहीं जाता है? इसी तरीके से तुम्हें भी अपनी फैमिली को छोड़ के, ठीक है, अपने ये जो माहौल है फैमिली का, इसको छोड़ के जाना पड़ेगा अगर तुम भी अपना नाम बनाना चाहते हो तो। ही कोटेड खलील गिबरान। खलील गिबरान एक काफ़ी बड़े राइटर हैं। खलील गिबरान को मेरी मदर मेरी मदर को समझाने के लिए खलील गिबरान की सेंटेंसेस का, खलील गिबरान के कोट का उन्होंने यूज़ किया। Your children are not your children, they are the sons and daughters of life's longing for itself, they come through you but not from you. वो क्या कहते हैं कि तुम्हारे जो बच्चे हैं वो तुम्हारे नहीं हैं, बेशक वे sons and daughters of life longing for itself, यानी जिंदगी ने, भगवान ने उनके लिए खुद कुछ ना कुछ सोच रखा है, किसी मकसद से वो इस दुनिया में आए हैं। दे कम थ्रू यू, वो तुमसे आए जरूर हैं लेकिन वो तुम्हारे लिए नहीं है, तुमसे नहीं है, वो इस प्लेनेट के लिए, भगवान के लिए, अपना कर्म करने के लिए इस दुनिया में आए हैं। इसलिए तुम अपने मुताबिक उनको ढालने की, अपने कंफर्ट के अकॉर्डिंग उनको रोकने की कोशिश मत करो। You may give them your love but not your thoughts. तुम अपना प्यार अपने बच्चों को दे सकती हो लेकिन अपने विचार उनके ऊपर थोप नहीं सकती।
वो अपनी लाइफ खुद जिएंगे, अपने मुताबिक जिएंगे, अपने खुद के विचार बनाएंगे, किस फील्ड में जाना है, क्या काम करना है, ये उनके खुद के ऊपर है। For they give, for they have their own thoughts, क्योंकि हम उनके अपने खुद के विचार है, अपनी खुद की समझ है। इसलिए तुम ये मत सोचो कि तुम्हारे अकॉर्डिंग तुम्हारे बच्चे एक्ट करें, उनको अपने अकॉर्डिंग, अपनी थिंकिंग के अकॉर्डिंग आगे बढ़ने दो अपनी ज़िंदगी में। तो देखा जाए तो उनके जो फादर थे ए पी जे अब्दुल कलाम के वक्त, वो काफ़ी खुले विचारों वाले थे और ऐसी फैमिली मिली, इसीलिए हम ये कह सकते हैं कि वो अपनी ज़िंदगी में इतने आगे बढ़ पाए। तो काफ़ी कुछ सीखने को मिलता है हमें डॉक्टर ए पी जे अब्दुल कलाम के ऊपर बेस्ड इस लेसन से, ठीक है, कि हमें रिलीजियस डिफरेंसेस से दूर रहना चाहिए, चाहे कोई हिंदू है, चाहे कोई मुस्लिम है, चाहे कोई किसी और रिलीजन का है, चाहे वो हमसे छोटी कास्ट का, चाहे वो हमसे बड़ी कास्ट का है, ठीक है, हमें इस तरह के डिफरेंसेस, अ, जो है अपने दिमाग में नहीं लाने, आने देने चाहिए, ठीक है। तो स्टूडेंट्स, अगर आपको ये लेसन पसंद आया तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, वीडियो को लाइक कीजिएगा, कमेंट सेक्शन में अपनी राय देना मत भूलिएगा और जाने से पहले एक बार वीडियो की डिस्क्रिप्शन को ज़रूर चेक कीजिएगा, वहाँ हमने आपकी क्लास के अलग-अलग सब्जेक्ट्स की चैप्टर एक्सप्लेनेशंस आपके लिए अवेलेबल करवा रखी है। एसएसटी के, साइंस के, इंग्लिश के और मैथ्स की भी कुछ एक्सरसाइजेज आपके लिए अवेलेबल हैं, तो एक बार जाके आप उन लिंक्स को ज़रूर से ज़रूर चेक कीजिएगा। हो सकता है जिस लेसन की एक्सप्लेनेशन आप ढूंढ रहे हो आपको नहीं मिल रही हो, वो आपको वहाँ देखने को मिल जाए। Thank you for being with us, thank you for supporting us, keep loving, keep supporting.